सामने आप ये जो फ़ैन देख रहे हैं ये ओरिएंट कंपनी का डेस्क 26 table fan है। इसमें दिक्कत ये है कि जब हम इसको ऑन करते हैं तो ये अपनी फुल स्पीड पे नहीं चल रहा है। इसकी जो पंखी जिस स्पीड पे घूमनी चाहिए वो स्पीड पे नहीं घूम पा रही है और ये हीट भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो सबसे पहले तो आप इसका फॉल्ट देखिए, इसको मैं ऑन करके आपको दिखा देता हूँ। जब हम इसका बटन ऑन करते हैं, ये फुल स्पीड वाला है फोर्थ नंबर, तो ये थोड़ा चल के रुक जाता है और पीछे से हमिंग यानी घनघनाहट का भी साउंड आ रहा है इसकी बाइंडिंग के अंदर से। और जब हम इसको हाथ से घुमाते हैं तो भी घूमता है, लेकिन अपनी फुल स्पीड यानी इसकी जो मैक्सिमम स्पीड है उस पर ये नहीं घूम रहा है, ये बस इतनी ही स्पीड पे रहता है। तो इसको कैसे रिपेयर करेंगे वो तो हम डिस्कस आगे करेंगे ही, लेकिन इससे संबंधित बहुत ही गलत जानकारियाँ आपको दी जाती हैं, चाहे वो यूट्यूब हो या फिर आपके आसपास की कोई रिपेयरिंग शॉप हो। तो उससे कैसे बचें और क्या है इसका सही तरीका, वो इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अतुल, आप देख रहे हैं Repairing Gyaan यूट्यूब चैनल। इसका बैक कवर खोलना आसान है, ज़रूरी नहीं है कि यही table fan आपके पास हो, इसलिए इसका बैक कवर मैंने खोलना नहीं बताया है। वीडियो के एंड में आपको पता चल जाएगा जब मैं इसको फिट करूँगा। तो इसमें जो कंडेंसर लगा है वो दो एम एफ डी का लगा हुआ है और इसका जो फॉल्ट है वो इसका कंडेंसर से ही है। कंडेंसर इसका वीक हो गया है। ये लगभग आठ साल पुराना table fan है और समस्या ये है कि इस table fan का ये कंडेंसर आपको मार्केट में नहीं मिलेगा। same MFD का और सेम साइज़ का capacitor आपको मार्केट में नहीं मिलेगा। जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ तो नहीं मिलता है, मैं रीवा में रहता हूँ तो यहाँ जितने भी शॉप है मैंने पता किए हैं उनके पास नहीं है। अब मेरे सामने चार कंडेंसर रखे हुए हैं। अब जिसको नहीं पता होगा कि कंडेंसर कैसे बदलते हैं या कितने एमएफडी का लगाना होता है, तो उन चारों capacitor में कोई सा भी capacitor लगा देगा, उसका फ़ैन चलेगा। लेकिन अगर उसका फ़ैन गलत capacitor लगाने के बाद चल रहा है तो मान के चलिए जहां वो फ़ैन पाँच साल चलेगा तो उस फ़ैन की लाइफ आके एक साल या छः महीने ही रह जाएगी। उसके बाद स्टार्टिंग वाइंडिंग उसकी जलनी ही जलनी है। जैसा कि आप इस इमेज में देख रहे हैं, इस ceiling fan की स्टार्टिंग वाइंडिंग जल चुकी है। तो जो कंडेंसर हमें इस्तेमाल करने हैं उन्हें हम साइड में रख लेते हैं और जो नहीं करने उनको हम मैं बता देता हूँ। तो देखिए जो यूनिवर्सल का आप देख रहे हैं ये three point one five M F D का है, ये नहीं यूज़ करना है। और दूसरा चार एम एफ डी का बगल वाला वो भी नहीं यूज़ करना है। चार एम एफ डी का कूलर में लगता है और थ्री पॉइंट वन फाइव वाला पुराने ज़माने के ceiling fan में लग के आता था। अब देखिए यहाँ पे दो कंडेंसर मैंने उठाए हैं। ये एक बजाज कंपनी का capacitor है, one point seven zero M F D का है ये, इसी का हम इस्तेमाल करेंगे अपने इस table fan में। और दूसरा जो कंडेंसर है वो है हैवेल्स कंपनी का, वो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। जो हैवेल्स कंपनी का कंडेंसर है ये वाला, ये ढाई एम एफ डी का है और मार्केट में आपको यही मिलेगा। मार्केट में आपको one point seven zero to two point two five M F D का कंडेंसर आपको नहीं मिलेगा। टू पॉइंट फाइव यानी ढाई एम एफ डी का ही कंडेंसर आपको मिलेगा। अगर इससे कम वैल्यू का मिलता है तो आप ले लीजिएगा।
पर मैं जहाँ रहता हूँ यानी रीवा में, वहाँ पे तो ढाई का ही कंडेंसर मिल रहा था, मैंने कई जगह पता भी किया। अब देखिए क्या होता है कि यूट्यूब में कुछ वीडियोज़ ऐसे हैं, मतलब सारे तो नहीं लेकिन कुछ वीडियोज़ ऐसे हैं जिसमें ये बताया जाता है कि अगर आपको अपने table fan ceiling fan की स्पीड बढ़ानी है तो आप ज़्यादा MFD का कंडेंसर लगा दीजिए। पर ऐसा नहीं है, आप ज़्यादा MFD का कंडेंसर अगर लगा देंगे तो उससे होगा ये कि आपके ceiling fan या table fan या एग्जॉस्ट फ़ैन की स्पीड तो बढ़ जाएगी, लेकिन उसकी जो स्टार्टिंग वाइंडिंग होती है वो कुछ समय बाद जल जाएगी। क्योंकि देखिए जो स्टार्टिंग वाइंडिंग को जो करंट जाता है, जो वोल्टेज आ रहा है, वो आपके इस capacitor के थ्रू ही जाता है। और जितने ज़्यादा का आप capacitor यानी जितने MFD का आप capacitor इसमें लगा देंगे उससे उतना ही वोल्टेज आपका बढ़ जाएगा और स्टार्टिंग वाइंडिंग जल जाएगी। जहां आपका ceiling fan पाँच साल दस साल चल सकता था, वहां वो ceiling fan एक या दो साल में ही ख़राब हो जाएगा। आपने देखा होगा कि जो कंपनी के ceiling fan होते हैं या table fan होते हैं उनकी लाइफ बहुत ज़्यादा होती है। उसका रीज़न यही होता है कि कंपनी जो capacitor लगा के देती है वो कम MFD का यानी कम वैल्यू का ही capacitor हमेशा यूज करती है। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जितने MFD यानी जितने वैल्यू का आपका capacitor निकल रहा है उतनी ही वैल्यू का आपको capacitor वापस लगाना पड़ेगा। अभी देखिए जैसे ये आठ साल पुराना table fan है तो इसमें दो का निकला। अब मुझे दो का नहीं मिल रहा था और मैं ढाई का नहीं लगाना चाहता हूँ, क्योंकि ढाई का मैं लगा दूंगा तो इसमें वोल्टेज बहुत बढ़ जाएंगे, क्योंकि मेरे घर में ऑलरेडी ढाई सौ से लेके दो सौ सत्तर वोल्टेज तक की सप्लाई आती है। तो मैं इसमें ढाई का नहीं लगाना चाहता था, इसलिए मैं इसमें वन पॉइंट सेवन जीरो का लगा रहा हूँ। अब यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि अगर आप किसी गांव में रहते हैं या ऐसे एरिया में रहते हैं जहाँ पे जो वोल्टेज है यानी आपके घर में जो वोल्टेज आ रहा है वो दो सौ सत्तर, दो सौ अस्सी यानी ज़्यादा वोल्टेज का है, तो फिर तो आपको capacitor कम वैल्यू का ही डालना है। लेकिन अगर आपके घर में वोल्टेज ही कम आ रहे हैं यानी एक सौ अस्सी, एक सौ सत्तर ऐसे करके वोल्टेज आ रहे हैं, तब वहाँ पे आप capacitor की वैल्यू बढ़ा सकते हैं। पर आपको ध्यान रखना होगा कि जब वोल्टेज सही हो जाए तो फिर आपको capacitor बदल देना है। अब दुकान में क्या होता है कि दुकान वाले भी आपको ढाई का या साढ़े तीन का capacitor देने की कोशिश करते हैं, तो साफ आप मना कर दीजिएगा। उनसे सिर्फ आप इतना बोलिएगा कि भाई जलेगा तो तुम मुझे बना के दोगे या नहीं। तो देखिए हमने इसका capacitor बदल दिया और ये बहुत ही बढ़िया चल रहा है। अब ये तीसरे नंबर में है, अभी इसका चौथा नंबर मैंने नहीं ऑन किया है रेगुलेटर से। अब हम इसका चौथा नंबर ऑन कर दिए हैं, देखिए कितना अच्छा ये चल रहा है। तो ठीक है, बढ़िया काम कर रहा है। और जो इसमें मैंने कंडेंसर डाला है one point seven zero M F D का बजाज कंपनी का, वो यूज्ड किया हुआ है, मतलब वो किसी फ़ैन का ही है, लेकिन अभी अच्छी कंडीशन में। अब हमको इसको इसको यहाँ पे फिट कर देना है, तो डबल साइड टेप लगा के मैं इसको यहाँ पे फिक्स कर दूँगा। और ये अभी तीन चार साल ये आराम से ये चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। कंपनी का capacitor है तो लंबा ही चलेगा।
देखिए, आपके पास चाहे table fan हो, एग्जॉस्ट फ़ैन हो या फिर ceiling fan हो, अगर उसकी स्पीड कम हो गई है, वो हाथ से घुमाने पे घूम रहा है, तो उसका कंडेंसर का ही फॉल्ट होता है ज़्यादातर। तो आप उसमें कंडेंसर रिप्लेस कर दीजिएगा। नहीं समझ में आ रहा है कि कौन सा कंडेंसर लगाना है तो सिंपल सा फार्मूला है, जितने का कंडेंसर निकल रहा है, यानी टू एम एफ डी का निकल रहा है, ढाई एम एफ डी का निकल रहा है, तो आपको सेम कैपेसिटी का ही capacitor ला के लगा देना है। और आपको नहीं समझ में आया ये भी कि हम कंडेंसर कैसे परचेज़ करेंगे, तो जितने एम एफ डी का कंडेंसर निकल रहा है उसको हम निकाल के ले जाइए, शॉपकीपर को दिखाइए, बोलिए कि हमको सेम वैल्यू का कंडेंसर दे दो, वो आपको दे देगा। एक कंडेंसर आपका चालीस से पचास रुपये के बीच आता है। और कोशिश करिएगा कि कंपनी का ही कंडेंसर लीजिएगा, लोकल मत लीजिएगा। और एक और डाउट होगा आपके मन में कि कंडेंसर की जो वायर होती है उसमें नेगेटिव पॉजिटिव यानी प्लस माइनस होता है, तो ये एसी सप्लाई में जो कंडेंसर यूज होते हैं उनमें नेगेटिव या पॉजिटिव प्लस माइनस कुछ नहीं होता। कोई सा भी वायर आप कहीं पे भी जोड़ सकते हैं, मतलब उल्टा भी जोड़ देंगे तो चलेगा। नेगेटिव और पॉजिटिव तो डीसी सप्लाई में होता है। डीसी सप्लाई में हम जो कंडेंसर यूज करते हैं उसमें नेगेटिव या पॉजिटिव देखा जाता है। तो ये फ़ैन पूरा फिट हो चुका है, इसको पूरा असेंबल हमने कर दिया है। अब हम इसको चेक करते हैं, तो ये फुल स्पीड पे है और देखिए कितना अच्छा चल रहा है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, आपने कुछ सीखा होगा। अगर कोई डाउट है तो नीचे आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल का कंटेंट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और Instagram पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में।